चाह ने चलाया है ये चाह तेरी कैसी है तो बिठा दे हो के तुझे गाउं का घर में चाह जिसके अंदर होती है वो जीता है और चलता है ये चाह है घर पर परिवार को बचाने की ये चाह है जीवत को सबसे पहतर बना लेगी देख चाह ने मुझे चला दिया और चाह ने ते प्रेम में ऐसे होगा, चाह में ऐसे होगा, कि सबसे बैटर जीवन को बेखना चाता हूँ, सबसे बैटर मैं उस मां के आचल को बेखना चाता हूँ, इस आचल में छीभी विवस्था और जीवन है, इस मा की चाहर मुझे ऐसा बना दिया कि सबसा है संक्रमनापदा बेन बाधा सिकार बोला है कैसे खा ले उस दुआर पर अन्त को विच्छा कैसे माग ले अभी तो बात सिक्छा की है यदि तुमने सिक्छा गहंट कर ली तो तुम्हारे दुआर पर हम विच्छा जहंट कर लेंगे नहीं तो चोले लो तो एक चोले ये तो आज इनकल किसी ना किसी दाट पर छूट नहीं है कारण ये मत समझना की एक परिक्रमा है अभी तो हमारा अखंड चलना अपना रभा है ये तब तक हम चलते रहेंगे जब तक उसमा की आचल को सुरक्षित तेरे हाथों से नहीं करा लेंगे और जब तक तक तेरे गाओं और घर को सबसे विवस्थित जीवन को इन बच्चों का न देख लेंगे तब तक ये अखंड चलना अपना रहा बारंबार इसी पर्च पर हम आते रहेंगे और बारंबार ये हमारा स्कल्व है ये बचल, कितापदर दस्तत लेता रहोगा जब तक घर और द्वार संक्रमण और वेज़द बाधा से वो मुक्च न होगे संक्रमण मुक्च समाज और जब तक सबसे बेहड़ ये आने वाली पीडियों के जीमन को नहीं देख लेता और घर बार को सुरक्षित नहीं देख लेता तब तक ये चलना आँए शादा कर रहेता और ये भी गाओं और घरते दुनियां से सीधा बोलता हूँ कि मां को भुचं दिया है और मां के मारे दिशानेदेश दिया है हम तो आजर जें शक्ती के दिशानेदेश पर आते हैं और चलते हैं भीट्टी व्क्रें का नहीं है किसी प्यक्ति में सामात तरहा जाहों, महरा जाहों कोई हो, हम तो सिर्फ माप जयानियु प्रियों करते हैं. तू पाउंगा नहीं यी येदी तू माहे सख्टी है और तेरे आचल से जागता है जब बच्छी का चन्व होता है। लेकिन वो जन्व के तुरंट बाद वो आहार नहीं देता माद के आचल से आहार देता है ऐसे लिव्रध है कि तेरे आचल में जो जल है अंधर की तो नाल की अंदर उसका खाऊंगा ने जब तकी वो इच्छा और विच्छा देगा सबीर को तेरे छोड़ दूँगा तेरे जल में विट्टी में वाईयू में सामथ है और तेरे वाईयू और जल मिट्टी के कड़ में शक्ति है तो उसी जल मिट्टी वाईयू से गाउन अगर में चलूँगा और यदि इसको मैंने पेर पहाडों को गुरु गोविंद का ने अपना स्वरूप माना है तो पेर पहाडों में जब तक छिपी हुए शक्ति को न बता दूँगा और इस माठी के कड़ की जीवन दता को गाउन धर को न बता दूँगा तब तक और धर का अंत बताना नहीं दूँगा ये भी बचलता है तुछे जानना पड़े हाई उसकारी में की माती माती हमारा अस्तित वह है तो माती से कैसे करें चक्ता है तेर पहारों को तुछे स्वरूप बताया और देवता और इश्वर्ण का रूप बताया तुझ जरूरत विवस्था की नाम मार उस पर रूप में तेरा जीवचंचप आज़ प्राथना है कि हर हाल में इन पेड़ पहाड और जंगलों को अमर्पंटक हमारा इस्थान अस्तान बस नहीं है यह शक्ती का असथित प्रपा है बिंद्याचा इन पेड़ पहाड और जंगलों को अब एक पेचा पड़ाना को पाटना बंद कर दे और जीवन माठी में जहर मिला की जीने की बात बंद कर दे ये कंपनियां और भूसरा सबसे बढ़ा एक और हमारी कीजियों को नसी का सिकार बन रही है नसा